हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टेंथ क्लास हिंदी सब्जेक्ट के पद्य भाग में फर्स्ट लेसन सूरदास के काव्य पदों का अध्ययन करेंगे। कृष्ण भक्त कवि सूरदास का जन्म संवत 1540 में हुआ था। इनका जन्म स्थान आगरा और मथुरा के बीच स्थित रुनकता ग्राम में माना जाता है। कुछ विद्वान दिल्ली के निकट सिही ग्राम को इनकी जन्मस्थली मानते हैं। इनके पिता का नाम रामदास बताया जाता है। वार्ता साहित्य और भक्तमाल के आधार पर ये सारस्वत ब्राह्मण कहे गए, किंतु साहित्य लहरी में एक पद है जिससे पृथ्वीराज के अमात्य और राजकवि चंद्रबरदाई के वंशज ब्रह्मभट्ट मालूम होते हैं। इस पद से बहुत सी बातें ज्ञात होती है और इसी पद के आधार पर यह कहा जाता है कि ये नेत्रहीन होने के कारण एक अंधकूप में गिर पड़े थे और छह दिन वहां रहने के बाद भगवान श्री कृष्ण ने इन्हें दर्शन दिए और सनेत्र कर दिया। इस पर सूरदास ने कहा कि प्रभु, जिन नेत्रों से आपके दर्शन हुए अब उनसे मैं सांसारिक पापों को नहीं देखना चाहता, और उनसे उनके निवेदन से नेत्र सदा के लिए इन्होंने बंद हो गए। इन्होंने अपने नेत्र बंद कर लिए, लेकिन उन्हें प्रज्ञा चक्षु प्राप्त हो गए। आचार्य वल्लभ ने अपने सिद्धांतों में सूरदास को दीक्षित किया और उसी समय उनकी दास्य भाव की भक्ति सख्य भाव में परिणत हो गई। अपने गुरु वल्लभाचार्य की आज्ञा अनुसार इन्होंने ईश्वर की कथा को भाषा में वर्णन करने का कार्य प्रारंभ किया। सूरदास की उपलब्ध रचनाएं तीन हैं: सूरसागर, साहित्य लहरी और सूरसारावली। सूरसागर इनका प्रामाणिक और अत्युत्तम और श्रेष्ठ काव्य ग्रंथ है जो इनकी कीर्ति को अक्षय रखने के लिए पर्याप्त है। सूरदास ने ब्रज भाषा का प्रयोग किया। इनके पूर्ववर्ती किसी भी कवि की भाषा में काव्य छटा न तो इतनी साहित्यिक है और न ही इतनी सौंदर्यपूर्ण बन चुकी। तो आज हम सूरदास द्वारा रचित कुछ काव्य पद हैं जिनको अध्ययन करेंगे। तो हम देखते हैं कि इसमें पहले पद में कृष्ण और राधिका के प्रथम मिलन का वर्णन है। अपरिचय की दीवार श्री कृष्ण के पहल से समाप्त होती है। राधा बहुत चतुराई से कृष्ण की खूबियों और खामियों को अपनी ब्याज की स्तुति में कहती है, व्यंग्य करती है। अंततः कृष्ण राधिका को संग खेलने के लिए आमंत्रित करते हैं। और शेष तीन जो पद है उसमें उद्धव और गोपियों के संवाद है। इसमें भ्रमर गीत जो है उस भ्रमर गीत में माना जाता है, भ्रमर गीत के रूप में हम उसको स्वीकार करते हैं। भ्रमर गीत हिंदी साहित्य में अनुपम है। उद्धव निर्गुण ब्रह्म के प्रवर्तक के रूप में गोकुल आते हैं, किंतु कृष्ण के सम्मोहन में डूबी गोपियों के विचार सुनकर उद्धव जो है वो निरुत्तर हो जाते हैं।
गोपियों के उपालंब करुणा से भरे हुए हैं और गोपियों के व्यंग्य बाणों से उद्धव का हृदय जो है वो छलनी हो जाता है और वे स्वयं कृष्णमय हो जाते हैं। आस्था के समक्ष उद्धव के सिद्धांत जो है वो फीके पड़ जाते हैं और इस तरह से सूरदास जी का ये, सूरदास जी का जो यह पद है वो गेय है, अर्थात हम इसको गा भी सकते हैं। तो आइए देखते हैं। बूझत श्याम कौन तू गोरी, कहाँ रहती काकी है बेटी, देखी नहीं कबहू ब्रज खोरी। इस पद में हम देखेंगे कि राधा का और श्री कृष्ण का प्रथम परिचय होता है। श्री कृष्ण और राधा जो है एक उपवन में मिलते हैं। तो वहाँ पर श्री कृष्ण राधा से पूछते हैं, बूझत श्याम कौन तू गोरी। बूझत अर्थात पूछना, गौरी यहाँ पर राधा के लिए आया है। तो श्री कृष्ण जो है वो राधा से पूछते हैं कि हे गौरी तुम कौन हो, कहाँ रहती, तुम कहाँ रहती हो, काकी है बेटी, किसकी बेटी हो, देखी नहीं कबहू ब्रज खोरी। ब्रज खोरी अर्थात ब्रज की गलियों में। तो कृष्ण कहते हैं कि कभी तुम्हें ब्रज की गलियों में नहीं देखा। काहे को हम ब्रज तन आवती, खेलत रहती आपनी पोरी। जब श्री कृष्ण ने राधा से प्रश्न पूछा, उनसे सवाल किया, तो राधा जवाब देती है कि काहे को हम ब्रज तन आवती, कि हम ब्रज की तरफ क्यों आएंगे। खेलत रहती आपनी पोरी, पोरी अर्थात चौखट। तो राधा कहती है कि मैं अपने घर की चौखट पर ही खेलती रहती हूँ। सुनत रहती स्त्रवननी नंद ढोटा, करत फिरत माखन दधी चोरी। राधा कहती है कि मैंने स्त्रवननी अर्थात कानों से, ढोटा अर्थात पुत्र, तो राधा कहती है कि मैंने अपने कानों से सुना कि नंद ढोटा अर्थात नंद का पुत्र करत फिरत माखन दधी चोरी, कि पूरे गांव में माखन और दही की चोरी करता फिरता है। तुम हरो कहाँ चोरी हम लेहे, खेलन चलो संग मिली जोरी। तो जब राधा ने कृष्ण को बोला कि मैंने नंद के पुत्र के बारे में सुना है कि वो पूरे गांव में माखन और दही की चोरी करता फिरता है, तो यह सुनकर कृष्ण कहते हैं कि तुमरो कहाँ चोरी हम लेहे, कि हमने तुम्हारा क्या चुरा लिया है। खेलन चलो संग मिली जोरी, जोरी अर्थात जोड़ी, तो हमारे साथ तुम जोरी अर्थात जोड़ी बनाकर खेलने चलो। सूरदास प्रभु रसिक शिरोमणि, बातनी भुरई राधिका भूरी। भुरई अर्थात बातों में बहला लेना, भोरी अर्थात भोली। तो सूरदास कहते हैं कि प्रभु रसिक शिरोमणि, कि मेरे प्रभु रसिक शिरोमणि अर्थात प्रेम रस से सरोब सरोबार श्री कृष्ण, बातनी भुरई राधिका भोली, अपनी चतुर्यपूर्ण बातों से भोली राधिका को अपने साथ में खेलने के लिए राजी कर लेते हैं।
फिर हम देखेंगे, मधुकर श्याम हमारे चोर, मन हरि लियो तनक चितवनी में, चपल नैन की कोर। इसमें हम देखेंगे कि जब श्री कृष्ण मथुरा चले जाते हैं और गोपियाँ उनके विरह में व्याकुल रहती है तो श्री कृष्ण उद्धव को संदेश वाहक बनाकर गोपियों के पास भेजते हैं और संदेश देते हैं कि वो गोपियों से जाके कहे कि वो श्री कृष्ण को भूल जाए और किसी निराकार ईश्वर की भक्ति में लीन हो जाए। तो इस तरह से उद्धव के इन संदेशों को सुनकर गोपियाँ उद्धव से जो कहती है, वही इस पद्य में बतलाया गया है। गोपियाँ कहती है कि मधुकर श्याम हमारे चोर, कि हे मधुकर, हे उद्धव, श्री कृष्ण हमारे चोर है। मन हरि लियो तनक चितवनी में चपल नैन की कोर, चपल नैन की कोर अर्थात अपने चंचल पूर्ण नेत्रों की कटाक्ष से। तो गोपियाँ कहती है कि मन हरि लियो कि श्री कृष्ण ने हमारा मन हर लिया है, हमारे मन को छीन लिया है। कैसे छीन लिया? तनक चितवनी में चपल नैन की कोर अपने चंचल पूर्ण नेत्रों की कटाक्ष से श्री कृष्ण ने हमारे मन को हर लिया है। पकड़े होते हृदय और अंतर प्रेम प्रीति के ज़ोर। गोपियाँ कहती है कि हमने श्री कृष्ण को पकड़े होते अर्थात पकड़े हुए कि हमने श्री कृष्ण को प्रेम प्रीति के बल पर, प्रेम और प्रीति के बल पर अपने हृदय के अंदर पकड़ लिया है। अर्थात हमने श्री कृष्ण को अपने प्रेम और प्रीति के बल पर जो है अपने हृदय में बसा लिया है। गए छड़ाए तोरी सब बंधन, दे गए हंसनी अंकोर। अंकोर का अर्थ होता है रिश्वत। तो गोपियाँ कहती है कि गए छड़ाई तोरी सब बंधन, कि श्री कृष्ण जो है हमसे सारे बंधन तोड़कर चले गए। दे गए हंसनी अंकोर और जाते जाते वो अपनी हँसी के रूप में हमें रिश्वत दे के चले गए। चौकी परी जागत निसी बीती, दूत मिलियो एक भोर। गोपियाँ कहती है कि चौकी परी कि हम रात को चौंक पड़ते हैं, जागत निसी बीती और इस तरह से जागते जागते हमारी रात बीत जाती है, निसी अर्थात रात। दूत मिलियो एक भोर, लेकिन जब सवेरे होता है तो हम देखते हैं कि भंवरे के रूप में या एक भ्रमर के रूप में हमें एक दूत मिलता है, अर्थात एक संदेशवाहक मिलता है। सूरदास प्रभु सरबस लूट्यो नागर नवल किशोर। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियाँ कहती हैं कि प्रभु सरबस लूट्यो नागर नवल किशोर, कि चतुर श्री कृष्ण ने हमारा सब कुछ लूट लिया है। फिर गोपियाँ कहती है कि संदेशनी मधुबन कूप भरे, अपने तो पठवत नहीं मोहन, हमरे फिरे न फिरे। इस पद्य में गोपियाँ हैं वो उद्धव से कहती है कि हमने श्री कृष्ण को इतने संदेश भेजे, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आया, तो ऐसा लगता है कि हमारे संदेशों से मथुरा के कुएँ भर गए हैं।
तो गोपियां कहती है कि संदेश ने मधुबन कूप भरे, मधुबन अर्थात मथुरा, कूप अर्थात कुएं। तो गोपियां उद्धव से कहती है कि ऐसा लगता है कि हमारे संदेशों से मथुरा के कुएं भर गए हैं। अपने तो पठवत नहीं मोहन, हमरे फिरे न फिरे। पठवत अर्थात भेजना और फिरे अर्थात लौटे या लौटना। तो गोपियां कहती कि अपने तो पठवत नहीं मोहन, कि श्री कृष्ण ने अपना तो कोई संदेशा हमें भेजा नहीं, और हमरे फिरे न फिरे, और हमने जो संदेश भेजे वो भी वापस लौट कर नहीं आए। जिते पथिक पठे मधुबन को बहुरी न शोध करे। पथिक अर्थात राहगीर, पठे अर्थात भेजना, मधुबन का अर्थ होता है मथुरा, शोध अर्थात खोज खबर। तो गोपियां कहती है कि जितने पथिक पठे मधुबन को, कि हमने जितने राहगीरों को मथुरा भेजा, बहुरी न शोध करे, वापस उनकी कोई खोज खबर नहीं हुई। के वे श्याम सिखाई प्रमोगे, के कहूँ बीच मरे। प्रमोगे अर्थात वश में करना। अब आगे गोपियां कहती है कि के वे श्याम सिखाई प्रमोगे, क्या श्री कृष्ण ने उनको सिखाकर अपने वश में कर लिया है। के कहूँ बीच मरे, या क्या वे रास्ते में ही कहीं मर गए, उनकी मृत्यु हो गई। कागद गरे मेघ मसी खूटी सरदव लागी जरे। अब आगे गोपियां कहती है कि कृष्ण जो है उन्होंने गोपियों के संदेशों का एक भी जवाब नहीं दिया, तो क्या कारण हो सकता है। तो गोपियां कहती है कि कागज गरे मेघ, कि क्या मथुरा में बारिश से कागज गल गए। मसी खूटी, मसी अर्थात स्याही, या वहां पर स्याही खत्म हो गई। सरदव लागी जरे, या फिर वहां पर जंगल की आग से, सरदव अर्थात सरकंडों की आग, कि वहां पर सरकंडों की आग से सारी जो सामग्री है वो समाप्त हो गई है, इसीलिए श्री कृष्ण उनको संदेश नहीं भेज रहे। सेवक सूर लिखन को आंधो पलक कपाट अरे। सूरदास जी कहते हैं कि उनका जो सेवक है वो अंधा है, लिख नहीं सकता। पलक कपाट अरे, और उन्होंने अपने पलक रूपी दरवाजों को भी बंद कर लिया है, अर्थात वह जो है लिखने में असमर्थ है। अब गोपियां कहती है कि उधो मन माने की बात, दाख छुआरा छाड़ी अमृत फल, विष केरा विष खात। इस पद्य में हम देखेंगे कि गोपियां हैं वो उद्धव से कहती है कि जिसके मन को जो अच्छा लगता है वो वही करता है, इसके उपरांत चाहे उसकी मृत्यु हो जाए, लेकिन जिसको जो अच्छा लगता है, जिसके मन को जिस कार्य से संतुष्टि होती है वो वही करता है। गोपियां कहती है कि उद्धव मन माने की बात के हे उद्धव, मन माने की बात अर्थात जिसके मन को जो अच्छा लगता है वो वही करता है। दाख छुआरा छाड़ी अमृत फल, विष केरा विष खात। दाख अर्थात किशमिश, छुआरा हम कह सकते हैं सूखे बोर या फिर सूखे फल, विष केरा अर्थात विष का कीड़ा, या हम यहाँ पे सांप से भी इसका आशय ले सकते हैं। तो गोपियाँ कहती हैं कि दाख छुआरा छाड़ी अमृत फल, विष केरा विष खात, के विष का जो कीड़ा है वो किशमिश छुआरे जैसे अमृत रूपी फलों को छोड़कर हमेशा विष को ही खाता है। क्यों खाता है? क्योंकि उसको विष खाने से ही तृप्ति मिलती है। जो चकोर को देई कपूर को तजी अंगार अघात। अब आगे गोपियां कहती है कि जैसे चकोर को कोई कपूर जैसा शीतल पदार्थ खाने के लिए दे, लेकिन क्या करेगा वो? तजी, वो उसको त्याग देगा। और अंगार अघात, अघात का मतलब होता है तृप्ति होना, लेकिन चकोर कपूर जैसे शीतल पदार्थ को छोड़कर अंगारे को ही खाएगा। क्यों खाएगा? क्योंकि उसको अंगारे को खाने से ही संतुष्टि मिलेगी। मधुप करत घर फोरी काठ में बंधत कमल के पात। आगे गोपियां जो है उदाहरण देती है कि मधुप अर्थात भंवरा, फोरी अर्थात फोड़ना, काठ का मतलब होता है लकड़ी, कमल के पात अर्थात कमल के पत्ते। तो गोपियां कहती है कि जैसे मधुप करत घर फोरी काठ में कि भंवरा जो है लकड़ी को फोड़ कर उसमें अपना घर बनाता है, लेकिन बंधत कमल के पात, लेकिन कमल के पत्तों में बंध कर अपने प्राणों की आहुति दे देता है। कि हम जब देखते हैं कि भंवरा जो है जब सूर्यास्त होता है तो वो जो है कमल के पत्तों पर ही बैठा रहता है और इस तरह से वो कमल के पत्तों में सूर्यास्त होने पर कमल के पत्तों में बंद हो जाता है। तो उसे मालूम है कि कमल के पत्तों में बंद हो जाएगा तो उसकी मृत्यु हो जाएगी, लेकिन उसको वहीं पर संतुष्टि मिलती है, उसको वही अच्छा लगता है और इस तरह से वह कमल के पत्तों में बंद होकर अपने प्राणों को त्याग देता है, लेकिन वह अपने इस मोह को नहीं त्याग पाता। फिर हम देखेंगे कि ज्यों पतंगा हित जानी आपनो दीपक सो लपटात, कि जैसे पतंगा है या हम कह सकते हैं कि छोटे-छोटे जो कीट पक्षी होते हैं, ये छोटे-छोटे कीट पतंगे जो है वो दीपक के चारों तरफ लपटे रहते हैं। उन्हें मालूम है कि दीपक के लौ के चारों तरफ लपटे रहने से उनकी मृत्यु निश्चित है, लेकिन फिर भी वह अपने हित को छोड़कर और दीपक की लौ से लपट कर और अंत में अपने प्राणों को त्याग देते हैं। लेकिन वह इस कार्य को नहीं छोड़ते क्योंकि उनको अपने इसी कार्य में आनंद प्राप्त होता है, उनको इसी कार्य में तृप्ति मिलती है।
सूरदास जाको मन जासो सोई ताही सुहात। जाको अर्थात जिसके सुहात मतलब होता है अच्छा लगना। तो सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कहती है कि जाको मन जासो, कि जिसके मन को सोई, जिसके मन को जो अच्छा लगता है सो ही ताही सुहात, उसको जो अच्छा लगेगा वो वही करेगा, चाहे उसके उस कार्य से उसको हानि ही क्यों ना हो। तो इस तरह से हम देखेंगे कि इन पदों में गोपियों ने श्री कृष्ण के प्रति अपनी अनन्य श्रद्धा और अपनी अनन्य भक्ति को व्यक्त किया है। गोपियां जो है उद्धव को व्यंग्य करती है और गोपियों के व्यंग्य बाणों से जो है उद्धव का हृदय भी छलनी हो जाता है और वे स्वयं भी कृष्णमय हो जाते हैं। और इस तरह से श्री कृष्ण के प्रति जो आस्था है गोपियों की, उस आस्था के सामने उद्धव के जो सिद्धांत थे वो फीके पड़ जाते हैं और उद्धव भी कृष्णमय हो जाते हैं।